बीमारियाँ क्या है? एक ऐसे रोग में फंसे रहना जो दवाई खाने के बाद भी चंगा नहीं हो रहा और कई सालों से आप उसी में फंसे हुए हो, वो रोग आपको पकड़े हुए है, डॉक्टर को समझ नहीं आ रहा, रिपोर्ट्स में आ नहीं रहा वो, और चलने फिरने, फिरने में आप असमर्थ हो रहे हो, कोई मदद करने वाला नहीं, कोई समझने वाला नहीं। जब डॉक्टर्स बोल दें ये ला इलाज हो चुका है, तो उसका इलाज खुदावंद के पास होता है। हालेलुया। और ये सारे के सारे जो रोग हैं जो लंबे समय से किसी को लगे हुए हैं, ये पाप की निशानी है, ये पाप की मजदूरी है, क्योंकि वचन में लिखा हुआ है पाप की मजदूरी मौत है। और मौत धीरे धीरे वाली मौत, एवरी डे थोड़ा थोड़ा मरना, कोई फिक्र से मर रहा, कोई बीमारियों से मर रहा, किसी अलग अलग तरह से मर रहे हैं लोग। ये पाप की मजदूरी है। अगर आज आप चंगा होने के लिए परमेश्वर के पास आए हो तो सबसे पहला काम क्या करना है? पाप से तौबा। हालेलुया। अधर्म की क्षमा जांचना करना, पाप की माफी मांगना परमेश्वर से, ये अंगीकार करना, ये स्वीकार करना कि मैं पापी और गुनहगार हूँ। हाँ, मैंने बहुत से पाप किए हैं, मैंने अपने पड़ोसी के विरुद्ध बहुत कुछ बोला, बहुत कुछ सोचा और बहुत कुछ किया है। मैंने अपने ही घर में अपने ही लोगों के साथ धोखा किया है, मैंने खुद के साथ धोखा किया है, मैंने परमेश्वर को होते हुए भी ना होता हुआ समझा है। मैं पापी हूं, मैं गुनहगार हूं। मैंने चोरियां की, मैंने ठगियां की, मैंने बुरी चीजें सोची, देखी और करी अपने हाथों से। ये अंगीकार करना आज परमेश्वर के सामने। और वचन क्या कहते हैं? वही तो तेरे सब अधर्म को क्षमा करता। वही, सिर्फ वही, वो सर्वशक्तिमान सामर्थ्य परमेश्वर, सिर्फ वही आपके अधर्म को, मेरे अधर्म को क्षमा कर सकता है, कोई, कोई इंसान नहीं, सिर्फ परमेश्वर।